नमस्कार दोस्तों, मैं स्मृति श्रीवास्तव इंडिया में आपका स्वागत करती हूँ। दुनिया के महान लेग स्पिनर Shane Warne भी Coronavirus की चपेट में आ गए हैं। इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड की ओर से 100 बॉल प्रति पारी वाली नई लीग में ऑस्ट्रेलिया के पूर्व leg spinner Shane Warne London Spirit team के head coach बने हैं और इस समय इंग्लैंड में टीम के साथ समय बिता रहे हैं। हालांकि रविवार को उनके फैंस के लिए बुरी खबर सामने आई है। लंदन स्पिरिट के हेड कोच Shane Warne और टीम मैनेजमेंट का एक और सदस्य Coronavirus की चपेट में आ गया है, जिसके बाद दोनों self-isolation में चले गए हैं। Shane Warne ने रविवार को लॉर्ड्स के मैदान पर लंदन स्पिरिट और साउथर्न वेब के बीच होने वाले मुकाबले से पहले साफ किया कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है। कुछ देर पहले उनका RT-PCR test किया गया था, जिसकी रिपोर्ट में वो पॉजिटिव पाए गए। हालांकि अभी तक लंदन स्पिरिट की टीम के अन्य किसी खिलाड़ी की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आई है। उल्लेखनीय है कि पुरुष की The 100 league के पहले 10 दिन में Coronavirus की चपेट में आने वाले Shane Warne दूसरे हेड कोच बन गए हैं। इससे पहले ट्रेंट रॉकेट्स के हेड कोच एंडी फ्लावर भी Coronavirus की चपेट में आ गए थे और अपनी टीम के पहले 3 मैच मिस करने के बाद फिर से अपनी टीम के साथ जुड़ गए हैं। इस दौरान एंडी फ्लावर के संपर्क में आए स्टीव मुलानी इकलौते ऐसे खिलाड़ी रहे जिन्हें self-isolation में जाना पड़ा। गौरतलब है कि Shane Warne की टीम को पहले 3 मैचों में कोई जीत नहीं मिल सकी है। इस दौरान उन्हें पहले 2 मैच में हार और एक मैच बेनतीजा रहा था। रविवार को उनका मुकाबला साउथर्न वेब के साथ हुआ, जिसे अपने पहले 3 मुकाबले में जीत मिली थी। Shane Warne की गैर मौजूदगी में नॉर्थहैम्पटनशायर के हेड कोच डेविड रिप्ले और लंदन स्पिरिट की टीम के सहायक कोच में से एक टीम के हेड कोच के रूप में काम करेंगे। फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए वन इंडिया।